गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है internal structure of aerial stem of Psilotum. Psilotum के वायवीय प्ररोह की आंतरिक संरचना। हमारे पिछले वीडियो में हमने psilotum के राइजोम की आंतरिक संरचना देखी थी। तो देखो, प्ररोह तंत्र की आंतरिक संरचना में निम्नलिखित संरचनाएं दिखाई देती है, जिन्हें हम एक डायग्राम के माध्यम से देखेंगे। आपके सामने एक डायग्राम है, उसमें देखिए वायवीय प्ररोह की सबसे बाहर की ओर एपिडर्मिस पाई जाती है। यहाँ पे ये एपिडर्मिस है, जो गलत शब्द टाइप हो गया एंडोडर्मिस, ये एपिडर्मिस है। तो वायवीय प्ररोह में सबसे बाहर की ओर एपिडर्मिस या बाह्य त्वचा पाई जाती है। एपिडर्मिस, एपिडर्मिस लंबी कोशिकाओं का एक स्तर है जिसकी बाह्य भित्ति पर क्यूटिकल पाई जाती है और इस स्तर में रंध्र भी पाए जाते हैं। देखो एपिडर्मिस में, एपिडर्मिस के बाहर की ओर क्यूटिकल की लेयर है, साथ ही साथ एपिडर्मिस में स्टोमेटा या रंध्र भी पाए जाते हैं। जैसा कि हमारे पिछले वीडियोज़ में मैंने आपको बताया था कि psilotum में फोटोसिंथेसिस के, सिंथेसिस का कार्य इसके वायवीय प्ररोह द्वारा किया जाता है और क्योंकि इसके जो पर्ण समान जो उपांग होते हैं उन उपांगों में रंध्र नहीं पाए जाते हैं, इसी कारण इसके वायवीय प्ररोह में रंध्र पाए जाते हैं। वायवीय प्ररोह हरे रंग का होता है और ये फोटोसिंथेसिस का कार्य करता है। तो वायवीय प्ररोह में सबसे बाहर बाहर क्या पाया जाता है? एपिडर्मिस। एपिडर्मिस के बाहर की ओर क्यूटिकल की लेयर पाई जाती है और एपिडर्मिस के अंदर स्टोमेटा भी पाए जाते हैं। एपिडर्मिस के अंदर की तरफ दूसरा पार्ट होता है कॉर्टेक्स। तो बाह्य त्वचा के भीतर काफ़ी विस्तृत वल्कुट होता है। यह वल्कुट तीन सुस्पष्ट भागों में विभेदित रहता है, बाह्य वल्कुट, मध्य वल्कुट और आंतरिक वल्कुट में। सबसे पहला भाग है बाह्य वल्कुट या आउटर कॉर्टेक्स। देखो, इस क्षेत्र की कोशिकाएं ऊर्ध्व रूप से दीर्घीकृत वर्टिकली इलोंगेटेड होती है, पतली भित्ति युक्त कोशिकाएं होती है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने जो क्लोरेनकाइमा लिखा हुआ है वो इसका आउटर कॉर्टेक्स है। इसमें जो कोशिकाएं होती है वो वर्टिकली इलोंगेटेड होती है और इन कोशिकाओं में हरित लवक और स्टार्च ग्रेन्स पाए जाते हैं और यह वायवीय प्ररोह का मुख्य फोटोसिंथेटिक रीजन है, प्रकाश संश्लेषी क्षेत्र है। तो बाह्य वल्कुट या आउटर कॉर्टेक्स है, उसकी कोशिकाओं में हरित लवक और स्टार्च ग्रेन्स पाए जाते हैं। हरित लवक की उपस्थिति के कारण इसको क्लोरेनकाइमा कहा जाता है और यह वायवीय प्ररोह का मुख्य प्रकाश संश्लेषी क्षेत्र है। तो अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि psilotum में फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण का कार्य इसके वायवीय प्ररोह द्वारा किया जाता है। तो वायवीय प्ररोह द्वारा, वायवीय प्ररोह के अंदर जो आउटर कॉर्टेक्स वाला भाग है उसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण का कार्य किया जाता है। दूसरा भाग है मध्य वलकुट या मिडल कॉर्टेक्स। तो बाह्य वलकुट के ठीक अंदर की तरफ मिडल कॉर्टेक्स पाया जाता है और मिडल कॉर्टेक्स की कोशिकाएं भी आउटर कॉर्टेक्स की तरह वर्टिकली एलोंगेटेड होती है, लेकिन यह दृढ़ोतकी कोशिकाओं का बना हुआ होता है, इसी कारण इसको स्क्लेरेनकाइमा कहते हैं। जो आउटर कॉर्टेक्स था उसमें क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण उसको क्लोरेनकाइमा कहते हैं। मिडिल कॉर्टेक्स स्क्लेरेनकाइमेटस दृढ़ोतक कोशिकाओं का बना होता है, जिसके कारण इसको स्क्लेरेनकाइमा कहते हैं। और मिडिल कॉर्टेक्स का मुख्य कार्य होता है तने को बलकृत दृढ़ता प्रदान करना, क्योंकि ये दृढ़ोतकी कोशिकाओं का बना होता है इसलिए तने को बलकृत दृढ़ता प्रदान करता है, अर्थात मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रदान करता है। तीसरा पार्ट है इनर कॉर्टेक्स या आंतरिक वलकुट। तो आंतरिक वलकुट देखिए यहाँ, इस यहाँ पे सब लिखा हुआ है पेरेनकाइमा, तो पेरेनकाइमा है इसका आंतरिक वलकुट। ये पतली भित्ति युक्त पेरेनकाइमेटस कोशिकाओं अर्थात मृदुतकी कोशिकाओं का बना होता है। ये कोशिकाएं कॉम्पैक्ट सघन रूप से व्यवस्थित होती है और इनमें मंड कण उपस्थित होते हैं। तो आंतरिक वलकुट है वो मृदुतकी कोशिकाओं का बना होता है। ये कोशिकाएं सघन रूप से व्यवस्थित होती है और इन कोशिकाओं में स्टार्च ग्रेन्स पाए जाते हैं। एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। psilotum में बाह्य त्वचा के ठीक अंदर की तरफ कॉर्टेक्स पाया जाता है। ये कॉर्टेक्स तीन सुस्पष्ट भागों में विभाजित रहता है। पहला भाग है outer cortex. Outer cortex vertically elongated cell से बना होता है और इन सेल में क्लोरोफिल पाए जाते हैं और क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण इसको क्लोरेनकाइमा कहते हैं और यह तने का मुख्य प्रकाश संश्लेषी क्षेत्र होता है। दूसरा कॉर्टेक्स आउटर कॉर्टेक्स के अंदर की तरफ पाया जाता है मिडिल कॉर्टेक्स। तो मिडिल कॉर्टेक्स की कोशिकाएं भी वर्टिकली इलोंगेटेड होती है, लेकिन मिडिल कॉर्टेक्स दृढ़ोतकी कोशिकाओं का बना होता है, जिसके कारण इसको स्क्लेरेनकाइमा कहते हैं। इसका मुख्य कार्य होता है तने को बलकृत दृढ़ता प्रदान करना। सबसे अंदर की ओर होता है inner cortex. Inner cortex parenchymatous cells का बना होता है, इसके कारण इसको पेरेनकाइमा कहते हैं। और ये कोशिकाएं सघन रूप से व्यवस्थित रहती है, इनमें मंड कण उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट इसका तीसरा भाग है एंडोडर्मिस या अंतस्त्वचा। तो देखिए डायग्राम में एंडोडर्मिस, एंडोडर्मिस एक स्तरीय होता है, बड़ी कोशिकाओं का बना होता है। इन कोशिकाओं की जो रेडियल वॉल्स अरीय भित्तियाँ होती है उन पर केशपेरियन पट्टिकाएं पाई जाती है। डायग्राम में एंडोडर्मिस दिखाया हुआ है, जो इनर कॉर्टेक्स यानी आंतरिक वलकुट है उसके अंदर की तरफ एंडोडर्मिस पाई जाती है। यह कोशिकाओं से बना एक स्तर होता है और ये इन कोशिकाओं की अरीय भित्तियों पर केशपेरियन पट्टिकाएं पाई जाती है। अगला इसका पार्ट है चौथा, परिरंभ या पेरिसाइकल।
तो देखो एंडोडर्मिस के ठीक अंदर की तरफ यहाँ देखिए, ये जो बाहर अपने को लाइन सी दिख रही है एंडोडर्मिस है। एंडोडर्मिस के ठीक अंदर की तरफ कोशिकाओं की एक लेयर है और ये एक सेकंड रुकिए, एंडोडर्मिस के ठीक अंदर की तरफ कोशिकाओं की लेयर है, वो दिखा रही है परिरंभ या पेरिसाइकल को। तो यह पतली भित्ति की कोशिकाओं का एक स्तर होता है जो रंभ का सबसे बाहरी आवरण है। परिरंभ जो है वो रंभ का सबसे बाहरी आवरण है और ये एंडोडर्मिस के अंदर की तरफ कोशिकाओं की एक परत से बना हुआ होता है। नेक्स्ट पाँच नंबर का भाग है स्टील या रंभ। तो राइजोम में हमने देखा था कि राइजोम में प्रोटोस्टील या ठोस रंभ पाया जाता है, जबकि परिपक्व वायवीय प्ररोह की यदि अपन बात करें तो परिपक्व वायवीय प्ररोह के निचले भाग में नाल रंभ या साइफोनोस्टील पाया जाता है और ऊपरी भाग में ठोस रंभ पाया जाता है। दोबारा से रिपीट कर देती हूँ, राइजोम में राइजोम की internal structure में हमने देखा था कि राइजोम के अंदर ठोस रंभ या प्रोटोस्टील होता है, लेकिन यदि अपन बात करें वायवीय प्ररोह की तो परिपक्व वायवीय प्ररोह का जो निचला भाग होता है उसमें साइफोनोस्टील या नाल रंभ पाया जाता है और ऊपरी भाग में ठोस रंभ या प्रोटोस्टील पाया जाता है। निचले परिपक्व भाग के अनुप्रस्थ काट में जाइलम मज्जा के चारों ओर तारे नुमा होता है। जैसा कि मैंने अभी बताया कि इसका निचला भाग जो है तने वायवीय प्ररोह का, उसमें नाल रंभ पाया जाता है। चूँकि आप सब जानते हो कि नाल रंभ के केंद्रीय भाग में पिथ या मज्जा पाई जाती है, उसके चारों ओर जाइलम होता है और जाइलम के चारों ओर फ्लोएम की परत पाई जाती है। तो यहाँ पे क्या होता है, निचले परिपक्व भाग की अनुप्रस्थ काट यदि देखें तो जाइलम जो है वो मज्जा के चारों ओर तारे नुमा होता है। केंद्रीय भाग में मज्जा होती है और उसके चारों ओर जाइलम तारे नुमा व्यवस्थित रहता है। इसके बाद में देखिए तारेनुमा तारेनुमा जाइलम में जो पालियाँ होती है उनकी संख्या अलग अलग स्थानों पर अलग अलग होती है। जाइलम व परिरंभ के बीच का भाग लंबवत रूप से दीर्घित पतली भित्ति की कोशिकाओं का बना होता है। ये कोशिकाएं फ्लोएम की तरह कार्य करती है। तो अपन यदि इसके निचले भाग की बात करें तो वायवीय प्ररोह की, तो उसमें नालरंभ पाया जाता है, उसके केंद्रीय भाग में मज्जा होती है, पित्त पाया जाता है और पित्त के चारों ओर जाइलम जो है वो तारे नुमा संरचना के रूप में व्यवस्थित रहता है। तारे नुमा जो संरचना में जो पालियाँ हैं उनकी संख्या अलग अलग स्थानों पर अलग अलग होती है।
और जाइलम के बाहर की ओर तथा परिरम के अंदर की ओर लंबवत रूप से दीर्घी पतली भित्ति की कोशिकाएं पाई जाती है। ये कोशिकाएं फ्लोएम की तरह कार्य करती है। नेक्स्ट छठवां पार्ट है पिथ या मज्जा। तो ये तने का केंद्रीय भाग होता है जो दृढ़ोत्की कोशिकाओं से बना हुआ होता है। तने का जो केंद्रीय भाग है वो दृढ़ोत्की कोशिकाओं से बना होता है। यहाँ पे डायग्राम में आप देखिए, जो ये वाला भाग है जहाँ पे मेटाजाइलम लिखा हुआ है, ये मेटाजाइलम न होके क्या होता है, केंद्रीय भाग में इसका पिथ या मज्जा है जो दृढ़ोत्की कोशिकाओं का बना हुआ होता है। और ये जो तारे की आकृति की संरचना है वो इसका जाइलम है और जाइलम के बाहर की ओर ये वाला पार्ट है फ्लोएम। यहाँ प्रिंटिंग में मिस्टेक होने के कारण देखिए केंद्रीय भाग को इसने मेटाजाइलम दिखा रखा है, जबकि वास्तव में क्या होता है, केंद्रीय भाग में दृढ़ोत्की कोशिकाओं से बना हुआ पिथ या मज्जा पाया जाता है। ये तो इसका पिथ है और पिथ के बाहर की ओर तारेनुमा जो संरचना आपको दिख रही है वो है इसका जाइलम। और जाइलम के बाहर की ओर ये देखिए ये वाला भाग जाइलम के बाहर की ओर यहाँ पे ये वाला भाग है फ्लोएम। Thank you.